दोस्तों, भारतीय वायुसेना के लिए काफ़ी बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, जहां पर इसी साल यानी कि करंट फाइनेंशियल ईयर के पूरा होने से पहले पहले भारतीय वायुसेना को 16 और तेजस Mk1A फाइटर एयरक्राफ्ट सौंप दिए जाएंगे। और इस बात की गारंटी खुद एच यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के chairman and managing director ji की तरफ से इस चीज़ की गारंटी ली गई है। इसी के साथ इस बात को कंफर्म भी किया गया है, यानी कि इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस के पूरा होने से पहले पहले भारतीय वायुसेना को सोलह और तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट मिल जाएंगे। और सही मायने में देखा जाए तो इस समय भारतीय वायुसेना को ऐसे एयरक्राफ्ट की जरूरत है, क्योंकि चीन जिस तरीके से लगातार अपनी मिलिट्री पावर को बढ़ा रहा है, भारत के पास ज़्यादा हथियारों का होना इस समय बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है। फिलहाल इस प्रोजेक्ट से जुड़ी हुई सारी डिटेल्स इस छोटे से वीडियो में हम आपको बताते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्ट की बात की जाए तो स्वदेशी रूप से भारत ने इसे तैयार किया है, जो भारतीय वायुसेना के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एयरक्राफ्ट माना जाता है। अगर इसकी डिटेल्स की बात की जाए तो यह सिंगल सीट, सिंगल इंजन और एक लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। बनाने वाली कंपनी एच है और इसकी लंबाई करीब 43 फीट्स की है। वहीं इसका खाली वजन करीब 6560 किलोग्राम का है और ये अपने साथ मैक्सिमम टेक ऑफ वेट करीब 13,500 किलोग्राम का ले जा सकता है। इसके अंदर General Electric 414 F four one four I N S S six turbofan engine का इस्तेमाल किया गया है, जो एक सिंगल इंजन है। इसी के साथ इसकी स्पीड 1.5 मैक की है और इसकी कॉम्बैट रेंज करीब 850 किलोमीटर की है। वहीं ये एयरक्राफ्ट अपने साथ आठ एक्सटर्नल हथियारों को ले जा सकता है, जिसमें कई air to air missile, air to surface missile और बॉम्ब्स और रॉकेट्स अपने साथ ले जाकर के दुश्मन पर आसानी से हमले कर सकता है। तो ये डील भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसी के साथ हम आपसे क्वेश्चन पूछना चाहेंगे। सवाल ये है कि जिस तरीके का कमिटमेंट एच की तरफ से किया गया है कि वो एक साल के अंदर ये डिलीवरी भारतीय वायुसेना को कर देंगे, इसी तरीके से भारत सरकार को सभी कंपनीज के साथ कमिटमेंट लेना चाहिए ताकि हमें जल्द से जल्द अपनी मिलिट्री पावर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने में मदद मिले और जो प्रोजेक्ट काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाते हैं वो इस तरीके से डिले ना हो पाए। यदि आप हमारी इस बात से सहमत हो तो कमेंट बॉक्स में यस अदरवाइज नो लिख करके इस वीडियो को यहीं छोड़ सकते हैं। भारत के ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए इस वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।